गाइस तो गाइस वैलकम बैक टू मैं चैनल आई होप आप लोग काफी अच्छे होंगे तो गाइस यह मेरा कमिशन आर्ट वर्क का लेशन 10 है और मैं इसमें आपको बताऊंगा कि एक के नेक को एक रियलेश्टिक सेडिंग कैसे करते हैं वह मैं आपको बताऊंगा और तो उसे सब्सक्राइब कर दे और बेल लेकर को लिए करें कि ऐसा ऐसा जो इंफर्मेटिव वीडियो है वह काफी और आगे आने वाले और वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छे समझेगा तो गाइस आजए स्टार्ट करते हैं लेट्स गो सो गाइस मैं यहां पे न इस्टिक पोट्रेट मैं ड्रॉ करूं तो गाइस यह वीडियो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे और इसके रिलेटेड इतना भी मैंने वीडियो मैंने अप्लोड मैंने किया हूं वह सब वीडियो आपको काफी हेल्प करेंगे तो गाइस आए स्टार्ट करते हैं तो आप के पास वह नहीं है तो आप काफी कम प्रेसर देखे आप आसानी से ड्रो कर सकते हैं लेकिन मेरे पास यहां पर फोरेश का है पैंसिल है इसलिए मैं यहां पर इसे मैं यूज कर रहा हूं तो किसी भी तरह का अगर आपको एक drawing बनाना या आपको एक portrait बनाना है और वह काफी ज्यादा realistic या hyper realistic हो तो आपको वहाँ पे layer by layer work आपको करना पड़ेगा यह आप बिलकुर समझ जाएं कि अगर मुझे किसी भी तरह का मुझे एक work बनाना है तो वहाँ पे layer by layer काफी important है कि प तो देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे हलके यहाँ कर रहा हूं अगर आपको भी light setting करनी है तो आप pencil को आराम से पीछे से पकड़ें और धीरी धीरी अप यहाँ पे करें वहले ही video में थोई fast यहाँ पे शो कर रहा है लेकिन मैं यहाँ पे काफी अराम से और काफी धीरी धीरी म यहां पर pencil को यूज कर रहा हूँ कि इसमें पैचिस नहीं है अगर आप fast करेंगे pencil को move करेंगे तो skin जो skin पर पैचिस आ जाएंगे जो कि बिल्कुल खराब लगते हैं इसलिए आपको धीरे धीरे आपको आसानी से आप को यूज कर दी है जैसे में brush जैसे में आप यहां पर देखने कि मैं यहां पर brush यह उच्छ कर रहा हूं अगर आपके पास यह नहीं है तो आप टिसू पेपर या cotton या earbud या blending stamp यूच कर सकते हैं मेरे recording अगर सही माइने में अगर को टूल से अच्छा टूल से blending के लिए तो अब brush है और किस तरह का brush अगर आपके पास makeup brush है तो काफी बढ़िया है और मैं अब यहां पर second layer में यहां पर देने वाला हूं तो मैं यहां पर HP range का pencil में हम यूज करने वाले हैं जो pencil है वह काफी ज्यादा थोरी सी dark होती है और उसे काफी अच्छे shading भी हो जाती है और pencil को इस तरह से sharp करके आप आसानी से कर सकते हैं एक soft shading आप कर सकते हैं तो आपको reference में अच्छे से observe करके आपको यहां पर करनी है आपको यहां पर देख के अराम से करनी है कि कहां कहां पे हलका dark है कहां पर mid tone है या कहां पर light shading है आपको अच्छे से reference को देखना है और जहां जहां पर जो जो condition पे वहां पर light है कि dark है या mid tone है उसी condition पर आपको pencil को आपको यूज करनी है जिस तरह से मैं यहां पर कर रहा हूं तो देख सकते हैं साइड में काफी ज्यादा mid tone है इ यहां पर mid tone में ला रहा हूं और नीचे side भी हलकाल का mid tone है तो वहां पर हलके हलके हाथों से हलके pressure देकर मैं यहां पर कर रहा हूं तो देख सकते हैं कि हमां second layer complete हो चुका है और अब हम यहां ब्लैंडिंग करेंगे तो ब्लैंडिंग के लिए वही brush मेकप brush से वही brush से काफ के अच्छे से blending हो जाता है और result आपके सामने है तो देख सकते हैं कि brush से कितने अच्छे से और कितने साफ सुत्रा यहां blending हो जाते हैं और अगर आप भी realistic के sketch बनाना चाहते हैं तो आपके पास यह tools होना काफी important है तभी जाके आप अच्छे से के realistic या hyper realistic आप एक drawing बना सकते हैं तो देख सकते हैं हमारा यहां पर blending हो चुका है और यहां पर और हम देखेंगे कि कहां कहां पर extra dark है तो मैं यहां पर 2V मैं यूज़ कर रहा हूं तो गाइस आप जैसा भी आप एक drawing बना ले तो पहले आप अच्छे से observe करना सिखे कि कहां पर कौन सा pencil यूज़ होना हाँ यहां पर मुझे टूवी यूज़ होना चाहिए इंपॉर्टेंट है कंपसरी है तो आप वहां पर टूवी आप यूज़ करें अगर आपका एच्वी से काम चल जाता है तो आप वहां पर ही है आप यूज़ करें ज्यादा आप पर टूल्स पर डिपेंड ना रहा है बस आपको इस्किल्स को और इंप्रूफ करना है तो देख सकते हैं कि हमारा यहां पर जैसे जैसे जो रिफ्रेंस में दिया हुआ है तो वैसे वैसे मैं यहां पर कर रहा हूं तो लगवग मेरा यह ठाड लेयर में कंप्लीट हो चुका है अब हम इसे फिर से ब्लैंड और काफी ज्यादा इंप्रूटेंट होती है अगर आप सोचे कि फर्स्ट टाइम में मैं यहां पर कंप्लीट कर दूँ तो ऐसा जो टैक्शर है वह आपके पास नहीं आपाएगा इसलिए आप यहां पर टाइम दे का इच्छे से ड्रोग करें तो देख सकते हैं हमारा यहा इंडिंग बहुत इंपोर्टेंट है तो उसमें काफी ज्यादा टाइम देके करें और अब देख सकते हैं कि जहां जहां पर एक्स्ट्रा हाइलाइट है तो मैं यहां पर इनेवल इरिजर में यूज़ कर रहा हूं यह काफी बनिया टूल्स है और यह टूल्स भी आपके प दिखनेंगा और हैपर रिष्टिक बनेगा तो गाईज बस यही एक टेखनीक है यही एक सींफल तरीका है सेडिंग करने का हाइलाइट करने का ब्लैंडिंग करने का तो काफी अच्छे से मैंने आपको समझा चुका हो और अगर किसी उस बीदिभी तरह को एक डाउट है तो आप कमेंट में जरूर पुछें तो आपको जो डाउट है उसे मैं आपको आसान तरीका से एक रिपलाई दे करके मैं उसे आपके डाउट को किलियर कर जूँँगा तो गाई इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए डू प्रैक्टिश टू इंप्रूफ टेक केर बाबाई